हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आपका मेरी चैनल में स्वागत है आज का चैप्टर है सेकेंड जिसका नाम है लॉस्ट स्प्रेंग और इसकी जो और्थर है वह है एनिस जंक बेसिकली यह जो चैप्टर है उन बच्चों पर डिपहने जो कि सलम एरिया में रहते हैं और बहु करीब है उनके लिए उनकी लाइफ सिर्फ कुड़े कबारे तक ही सीमित है कुड़े में से जो है अपनी जरुत का समान ढूनना और अगर पैसे मिल जा तो उस पे अपनी लाइफ को स्पैंड करना इसके अलावा जो है उनके मन में कभी भी यह नहीं आया है कि हम जो है स्कू इसलिए आई है क्योंकि वह इतने गरीब हैं कि इन सब चीजों को बच्चे जो है अफोर्ड नहीं कर सकते इस वजए से उनकी फैमिली उन्हें जिस तरीके से चलाती है उसी तरीके से वह चलते चले जाते हैं उनको यह नहीं पता कि उनकी लाइफ जो है एक तरीक से स्पॉ अपनी लाइफ को गरीबी और चाइड लेबर में जो हैं पूरे के पूरे जोग चुके हैं और इस चेप्टर के जो हैं दो पार्ट हैं फर्स्ट हैं सम्टाइम्स आई फाइंड आउपीस इन आ कार्बेच जो की एक साहब नाम की लड़के की कहानी है और डूसरी है आई व वो दिखाया गया है तो आई ये शुरू करते हैं चेप्टर की समधी इसके फर्स्ट पार्ट की सम्टाइम्स आई फाइंड रूपीस इन गार्बेच जिसका मतलब है कभी कभार मैं कूरे कच्रे में से एक रुपया पाता हूं इसमें होता क्या है जो लेखी का है वो बहु जिससे की लेखी का बात करती है उसे उसकी बारे में पूछती है कि तुम कहां से हो तुम्हारा नाम क्या है तो लड़का बताता है कि मैं धाका से हूं और वहां बार तुफान की वज़े से मेरी घर और ठेज बहा गये थे जिसकी वज़े से अब हम सीमापुली कभारी की ज से चलती है और फिर जो है तूँकि ये बच्चे जो ए स्कूल नहीं जाते हैं कि पूरे दिन जो है इनALLY सब चीजुओं में गुज़र जाता है बच्चों से पूशती हैं कि तुम जो है तो येão स्कूल क्ःनिए जाते हैं तो कहता है हां मैं जरूर आँगा और जब जो ओधर है उस साहिब से क्या है तो बोलता है मेरा नाम जू है तरीके से अगर इसे अपने नाम की मीनिंग पता चल जाए तो शायद ही उसे उस पर विश्वास ना हो तो साहेवे आलम जिसका मतलब होता है ब्रमान का स्वामी यानि लॉड ओफ यूनिवर्स और जो साहेवे और उसके फ्रेंड जो है वो सब जो है कबार की अलागलत गलियों में घुमते हैं कि उनमें से कुछ उनको मिल जाए सुबह से लेकर शाम तक जो है ये लोग यही काम कर जाते हैं सुबह तो पहले दिखाई देते हैं खूब दोपैड तक एंदेन इवनी में ये लोग अपने घर की तरफ चले जाते हैं और यह जो बच्चे इन्होंने जो है स्लिपर यह जूते जो है नहीं पहने हुए है तो इसलिए ऑथर भी पूछती कि तुम नंगे पैर ज इसीति तरीके से एक आदमी की कहानी बताती है जो के अदम्टरी एक जूड़ी जूते की एक मंदिर के सामँ 게ड और इसे जूते जो है आखे का मेली जाते है बताती है कि दिल्ली के सीमापुरी पेलाके में कबाड ४र्णों के हैं उनके बारे में की वह अभान जह हैं किस कंडिशन में रह रहे हैं तो बताती कि वहां उन्होंने अन्वरंटेट जगे थी कि जो जो कि जबरन कबजा करके इनों नैं अपनी जगळ बसाए हुई थी जहां और इसके बाद वो बताती हैं कि यहां घर मिट्टी के बने हुए है च्छत टीर और टेपाल की बने हुए है यहां सीवेज नहीं है, नालिया नहीं है नाहीं पीनी का साफ पाणी और बहुत सी वहां की परिशानी उसके बारे में बताती है, वो बताती है कि यहां पिछले 30 सालों से ज्यादा कवाड़ी यहां रह रहे हैं, उनकी कोई पहचान नहीं है, पर उनके पास राशन कार्ड है, क्योंकि वो जो है वोटर लिस्ट में इनका नाम है, इससे पता चलता है, लेकिन उनके लिए वोट से भी जादा सरूरी है खाना, जो कि उन्हें राशन कार्ड के जरीये जो है, मिल जाता है, और इससे जो है उनकी फैमिली कम से कम खाना तो खा सकती है, दो वक्त का, और पर एक वहीं फटी भी साड़ी पहने एक महिला जो है, उन्हें दिखती ह और वह बोलती है कि हम दिन की एन होने तक कम से कम भर पेट खाना तो खा लेते हैं, जिसे कि हम सोनते हैं, जब तो हमारा पेट खाली नहीं होता, और साथ किसा दो बताते हैं कि जो ढगा के हरे भरे मैदान थे, उनकी तुम्ना में जो सिमापुडी का जो इलाका है, वहां य धाका में बाड़ा गई तो बताते हैं कि वहां तो कुछ अब रहा हिनी उनके लिए तो इसलिए उनको जहां खाना मिलता है और आपना गाड लेते हैं, आस्था यूरूप से अपनी बना लेते कि यहीं जो है उपना खाना पीना खाएंगे, यहीं रहेंगे, और उसी जगह पर बचे बी रहते जीवन की सफेतने का मतलब काहएगा कबार चुनना को अब और कई सालों के बाद तक ये जो काम है उसने का रूप ले लिया है कुड़ा कच्रा इनके लिए सोने का रूप है सोना है क्योंकि यह बताते हैं कि हर दिन की रोटी का जुकार वह इसी से होता है और बच्चों के लिए यह एक इंटर्स्टिंग गेम उससे भी ज्यादा इंपोर्टेंट क्योंकि वहता क्या है जब बच्चे खुड़ा बीनते हैं उसमें से उन्हें उसना कुछ ऐसे चीज मिल जाते हैं जिससे वह बहुत ज्यादा फुशिव हो जाते हैं जैसे यह बताता है कि एक बच्चे को एक वा पाने की इच्छा के लिए जो है जो है जाया और ज्यादा कॉन्टे थे में से कुछ ना कुछ चीजे जो पुन्हीं कि एक लाज़सा है यहwarak के लिए यह उनकी रोजी रोटाई है और बच्चों के लिए एक क एडवेंचर है और एक बार क्या होता है जो ओठर है वो जो है कलब्स के बाहर ही खड़े हुए हैं दो बच्चे उनको देखती है जो वो यंग लड़के है जो कि टैनिस खेलते हुए उनको जो है वो राइटर देख लेती है और वहीं जो है शाहँ होता उसे जो है टैनिस खेलना बहुत पसंद है साहँ को भी और वो कहता है कि जब कोई आसपास नहीं होता तो यो उस जगह जो है अंदर चला जाता है और गेट की पर उसे जूला जूले देता है और एक दिन जो है साहब के लिए बहुत बड़ी चीज थे क्योंकि कुछ ना होने से तो अच्छ है जो भी हो इसको एक्सेप्ट कर लिया जाए तो इस वज़े से साहब सूचता है कि पहले तो में नंगे पैर फिरता था और अगर मुझे जूते मिल रहे हैं तो इसमें छेद है इसे मुझ अफ़ीर पन दूर तक नहीं थी अब आधर बदाती है कि आज कल साहब एक छाय की दुखान पर काम करनी लगा है और उसे 500 रुपए दिया जाता है और इस समय जो है सहइब के चैए पर जो एक चिंता वा करती थी वहा है जो जो एक जो इन्जॉइमेंट की उस चीज को जो एंजॉइक करता था कवार में जो ढूंता था उसको इंजॉइक करता था वह जो है बस उस चीज की कमें दिखाई देती है और ऑफर बताती है कि उसके हाथ में एक लोहे का कंटेनर है जो कि उसके प्लास्टिक कवारे के बैक से ज्यादा भारी लगता है और उसे जो है अब अपने हल्द के कंदों से उठा लेता है और साहिब जो है अब अपना पैसे मिलते हैं, तो, basically इस chapter में हमने जो है यह देखा कि एक slum area के बचे की कहानी ती जोता साहे और उसकी जो है, पूड़ा कबार, जो था, उनके लिए वो सोना था, साथ की साथ, जो है, इस last motion में जो है, उसकी जो जो वह चिए और के अंडर वोग करता है, वह अपना मास्टर खुद नहीं रहा, क्योंकि जो उसका कबार का मंत नहीं कर सकता है, उसमें जो ओपरार्ण करता था, यहाँ नहीं कर सकता। बट हां उसे इस चीज की चिंता करने की भी जरूरत नहीं है कि उसे कुछ नहीं मिलेगा क्योंकि यहां उसे जो है 800 रुपे जो है हर महीने दिये जाते हैं